Hai friends, मैं हूं आपका दोस्त azmath. ये बच्चे को पीछे देखिए, ये जो चिपक रहा है ना इस तरह, ये बहुत सारे भाइयों को दिक्कत होती है murgi palan में। जो नया स्टार्ट करते हैं फार्म उनको और भी दिक्कत होती है, क्योंकि इस तरह चिपक रहा है तो क्या करना उन्हें पता नहीं है। तो इसे क्या कर, क्या कहते हैं, ये बीमारी को coccidiosis कहते हैं। इसकी दवा coccidiosis बोलकर रहती है। आपको पोल्ट्री में, कुछ पोल्ट्री में मिलेगी, कुछ पोल्ट्री में नहीं मिलेगी। आपको क्या करना है, जब भी ये, जब, जब भी ऐसा इस तरह चिपक जाता है ना बच्चे को, तो ये बच्चे को फ़ौरन दूसरे बच्चों में से निकाल देना है। वायरल डिसीज़ क्या होती है, वायरस की वजह से आती है, एक से दूसरे को हवा के ज़रिए फैलती है और खाने के ज़रिए भी फैलती है, खाने पानी के ज़रिए भी। क्योंकि बच्चा जब पानी पीने जाकर उसका, उसके मुंह का पानी, अंदर का पानी वो पानी में छोड़ दिया तो उससे भी फैल सकती है वायरल डिसीज़। और उसके मल जो उसके खाने में कर रहा है दूसरे बच्चों के, तो उससे भी फैलती है वायरल डिसीज़। बस ये वायरल डिसीज़ नहीं होती है, ये coccidiosis कह, कहती सो, ये बैक्टीरियल डिसीज़ है। कॉक्सी बैक्टीरिया की वजह से आता है ये। ये, ये जब बैक्टीरिया किस तरह फैलता है, हवा के ज़रिए नहीं फैलता है, बस उसका मल जो रहता है, वो मल जो, जो लेटरिन रहता है उसका, तो वो दाने में कर दिया ना, दूसरे बच्चे को भी इफेक्ट होगा। वो दाना जब भोगेगा या उसका जो मल करेगा वहाँ पर भोगेगा दूसरा बच्चा, एक्टिव बच्चा जब भोगेगा तो उसे भी आ सकती है, हंड्रेड परसेंट आएगी। इसीलिए बच्चे को क्या करना है, आपको वो बच्चों में से निकाल देना है। बैक्टीरियल डिसीज़ जो है, जैसे ये coccidiosis, तो बच्चों को बच्चों से थोड़ा एक मीटर दूरी पे आप खाना और पानी दो सेपरेट देकर वो पानी और खाना दूसरे बच्चे नहीं खाए ना देख सकते हो आप। इससे क्या होगा, coccidiosis रुक जाएगी। जो बच्चों को हुआ है बाजू निकाल कर उनको ट्रीटमेंट कर सकते हो। इसे क्या करना है, करना है मैं इजी तरीका बता देता हूँ आपको। जब भी coccidiosis, इसे तो बहुत चिपका है, पर जब थोड़ा चिपकेगा तो जब बच्चा ना, नादान हो जाएगा, डल हो जाएगा पूरा, तो जब क्या करना है आपको, ये बच्चे को निकालना है, तीन दिन तक गुड़ का पानी देना है आपको। ओके दोस्तों, इससे क्या होगा, उसका पेट साफ़ हो जाएगा और थोड़े चांसेस रहते हैं कवर होने के, फिफ्टी चांसेस रहते हैं। और coccidiosis कहकर एक वहाँ मेडिसिन मिलती है पोल्ट्री में, वो मेडिसिन लाकर डालोगे तो आप ये कम हो जाएगा। और एक चिंदी के सहारे, कपड़े की चिंदी के सहारे या कुछ भी लेकर उसे निकाल दे सकते हो आप, निकाल देना चाहिए पीछे जो चिपका है वो उसे। ओके दोस्तों, इसी तरह की मैं हर इन्फॉर्मेशन पोल्ट्री की आपको देते रहूँगा हर रोज़। वो इन्फॉर्मेशन आने के लिए आपको कुछ नहीं, बस subscribe जो नीचे रेड कलर का है वो दबाने से मेरे हर वीडियोस आएंगे आपको। Thank you so much दोस्तों वाचिंग फॉर my वीडियो.